Jio cloud gaming finally India में आ गई है एंड अब आप ट्रिपल ए गेम्स को भी अपने मोबाइल पे खेल पाओगे। साथ ही इन्होंने एनवीडिया जीफोर्स now के साथ भी कोलैबोरेट कर लिया ताकि आप जी टी ए फाइव जैसे गेम्स भी खेल पाओ। सबसे मस्त बात तो ये है कि भाई अभी बीटा में लॉन्च हुई है तो आप बिल्कुल फ्री में ट्राई कर सकते हो। तो इस वीडियो को देखते रहो एंड आपको सब बताऊंगा इसके बारे में कि कौन से गेम्स होने वाले हैं, एनवीडिया के साथ पार्टनरशिप का क्या सीन है एंड क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है। मुझे याद है कि दो हज़ार सोलह में जब जियो सस्ता इंटरनेट डेटा लेकर आया था तब इसने एक तरह से इंडिया में डिजिटल रेवोल्यूशन ही ला दिया था, जिसमें सभी मोबाइल यूजर्स को इंटरनेट का एक्सेस मिल गया, वो भी बहुत कम पैसे में। एंड हम ग्लोबल मैप पे टॉप कंट्रीज में आने लगे जिनमें हाईएस्ट इंटरनेट यूजर्स हैं या फिर हाईएस्ट डेटा कंज्यूम करते हैं। अब लग रहा है कि शायद गेमिंग स्पेस में भी सिमिलर टाइप का रेवोल्यूशन देखने को मिल सकता है, क्योंकि रिलायंस जैसी बड़ी कंपनी ने cloud gaming को फाइनली लॉन्च कर दिया है सबके लिए। अब वैसे तो इस पे काफी पहले समय से काम चल रहा था, लेकिन कंपनी ने इसे अब रोल आउट कर दिया for normal people. And Jio games cloud basically एक प्लेटफॉर्म होने वाला है जहां अगर आपके पास कोई स्मार्टफोन है, लैपटॉप, पीसी है या फिर इवन एक सेट टॉप बॉक्स भी है तो आप गेम्स खेल सकते हो। एंड उनका क्लेम है कि ये हाई रेजोल्यूशन गेमिंग होने वाली है जिसमें हाइपर कैजुअल से लेकर ट्रिपल ए गेम्स सब देखने को मिलेंगे। आपको कोई गेम डाउनलोड करने की जरूरत है ही नहीं, इंस्टॉल करने की भी जरूरत नहीं है एंड जो अपडेट्स आते हैं ना उसकी भी जरूरत नहीं है, बस सीधा प्लग एंड प्ले है, खेलना स्टार्ट करो एक क्लिक में। अब रिक्वायरमेंट्स की भी बात कर लेते हैं तो आपके पास कोई भी डिवाइस होना चाहिए, फिर चाहे वो मोबाइल हो, लैपटॉप हो या जियो का सेट टॉप बॉक्स। एंड हाँ, डेटा होना चाहिए क्योंकि cloud gaming में सबसे इंपॉर्टेंट होता है इंटरनेट। उन्होंने कहा है कि आपके पास minimum twenty M B P S का स्टेबल इंटरनेट होना चाहिए, फिर चाहे वो वायरलेस हो या फिर वायर्ड। वायरलेस में वो रिकमेंड कर रहे हैं कि फाइव गीगाहर्ट्ज का वाईफाई यूज करो, पुराने वाला टू पॉइंट फोर नहीं। उसके अलावा जैसे कि फाइव जी इंडिया में आ गया है तो उससे भी गेम्स चल जाने चाहिए। अब हाँ, मैं मानता हूँ कि सबके पास फाइव जी नहीं आया, बट जियो ने प्रॉमिस किया है कि दिसंबर दो हज़ार तेईस तक इंडिया के कोने कोने में फाइव जी पहुंच जाएगा। तो मतलब बस एक साल का वेट है एंड शायद उससे पहले भी मिलना शुरू हो जाइए। आपको फाइव जी मिल गया या फिर नहीं, मेरे को बताओ जरूर कमेंट्स में। अब करते हैं बात गेम्स लाइब्रेरी की, मतलब आपके पास कौन से गेम्स होंगे खेलने के लिए। तो उसमें टोटल फिफ्टी गेम्स है अभी, जिसमें Saints Row three, Saints Row four, Ben ten and Cluster Truck जैसी गेम्स आती हैं। और उसके अलावा कुछ और भी गेम्स है जो ट्रिपल ए से लेकर हाइपर कैजुअल कैटेगरी में आती हैं। हाँ, अभी बहुत छोटी लाइब्रेरी है गेम्स की, बट उनका कहना है कि और नए गेम्स ऐड किए जाएंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में अभी वो टेस्टिंग कर रहे हैं कि सब अच्छे से चल जाए एंड उसके बाद ही वो बड़ी कंपनी से डील कर सकते हैं उनके गेम्स को इस प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए। क्योंकि रिलायंस है भाई, पैसे की कमी है ही नहीं, वो कुछ साल तक पैसा जला भी देंगे ताकि लॉस में ही सही पर यूजर्स को लेकर तो आए एंड फिर कुछ साल बाद प्रॉफिट कमाएं। मतलब I am just saying, but क्या पता जी टी ए सिक्स भी jio cloud gaming पे खेल पाओ कभी इन फ्यूचर। अब हाँ, मेरे को कोट मत करना इस पे, but I am just hoping कि भले ही लॉन्च के टाइम तो नहीं, पर शायद उसके कुछ साल बाद शायद खेल पाएंगे इस पे। अब ऐसी ही एक डील उन्होंने कर ली है एनवीडिया जीफोर्स now के साथ। मतलब वैसे तो जियो काफी टाइम से बात कर रहा था with Xbox cloud gaming, but वो बात आगे नहीं बढ़ी, तो इसलिए जियो ने पार्टनरशिप कर ली है एनवीडिया जीफोर्स now के साथ।
एंड उससे क्या होगा कि और भी गेम्स आएंगे, because GeForce पे तो मेजर पीसी गेम्स ऑलरेडी है। एनवीडिया वालों ने खुद तो सर्विस इंडिया में लॉन्च नहीं करी, बट हाँ अब जियो की हेल्प से वो इंडिया में आ गए हैं। वैसे जियो ने ऑफिशियल स्टेटमेंट तो नहीं दी है कि वो एनवीडिया जीफोर्स now के साथ हैं, पर कुछ लोगों को अपने जियो क्लाउड गेम्स में दिखने लगा है सेपरेट एनवीडिया का टैब, जिसमें उसके भी गेम्स हैं like Watch Dogs two and Destiny. और जियो के एक एम्प्लॉय ने कंफर्म भी कर दिया है ये डील दोनों के लिए म्यूचुअली अच्छा है, जैसा कि मेको रिएक्टर ने दो हज़ार बीस में ही रिपोर्ट कर दिया था, because Nvidia से बड़े publishers like Activision and two K छोड़ के चले गए थे और उसके उलट जियो वहां पर प्रोजेक्ट कर रहा था कि उसका यूजर बेस पाँच सौ मिलियन का हो जाएगा बाय ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। सो इस डील से ना सभी को फायदा है, एनवीडिया को भी, जियो को भी और हमें भी। बात करते हैं कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हो, तो बहुत ईजी है। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है वहां पर जाओ। एंड हाँ, ये कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है। वैसे अगर जियो का कोई देख रहा है तो कर दो यार स्पॉन्सर, ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन में है। बाकी जब आप वेबसाइट पर जाओगे ना तो वहां गेट स्टार्टेड पे क्लिक करो और सेलेक्ट करो कि आप किस प्लेटफॉर्म पे खेलते हो। अगर आप मोबाइल पे हो तो वो आपको गूगल प्ले स्टोर पे ले जाएगा, वहां से आप उसकी ऐप डाउनलोड कर सकते हो जिसपे सेपरेट सेक्शन है क्लाउड गेम्स का। उसके अलावा पीसी पे ही खेल रहे हो तो वहां पे आ जाएगा साइन अप का ऑप्शन, जिसके लिए बस अपना नंबर डालना है। फर्क नहीं पड़ता अगर आपके पास लिटरली बी एस एन एल का नंबर भी है तो बस जो ओ टी पी आएगा उससे वेरीफाई कर लो and you are good to go. जो गेम पसंद आ रहा है सीधा खेलना स्टार्ट करो। अब प्राइसिंग की बात करें तो अभी के लिए it's completely free, मतलब सोचो कि आपको सेंट्स रो जैसी गेम्स खेलने को मिल रही हैं वो भी बिल्कुल फ्री में। एंड अगर किस्मत से आपको एनवीडिया जीफोर्स now भी मिल गया ना तो उसकी भी बढ़िया ट्रिपल ए गेम्स खेलने को मिल जाएंगी। बट हाँ, ये फ्री तभी तक है जब तक बीटा में है। फुल लॉन्च पे पेड ही होगा, जिसमें शायद आपको मंथली कुछ पैसे देने पड़े इसको एंजॉय करने के लिए, या मे बी अगर आप जियो यूजर हो तो उसके कुछ कॉम्बो प्लान ही आ जाए। पर जो भी हो, मुझे लगता है कि प्राइसिंग शायद अफोर्डेबल ही रखी जाएगी, क्योंकि उन्हें पहले आदत डलवानी है इस प्लेटफॉर्म की, एंड जब हैबिट क्रिएट हो जाएगी तब वो प्राइस बढ़ा सकते हैं प्रॉफिट कमाने के लिए, जैसा कि उन्होंने जियो के इंटरनेट के साथ भी किया था। जब गूगल का स्टूडियो लॉन्च अनाउंस हुआ था ना, तब हम सभी बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे कि फाइनली लो एंड डिवाइसेस पे भी हाई एंड गेम्स खेल पाएंगे, एंड इंतजार कर रहे थे कि वो कब इंडिया में आए कुछ अच्छे गेम्स के साथ। वो तो खैर कभी नहीं हुआ, but finally Jio cloud gaming को लेकर आ गया है इंडिया में, एंड मेरे अकॉर्डिंग उसका फ्यूचर बहुत ब्राइट होने वाला है, मेनली दो रीजंस की वजह से। पहला ये कि भाई रिलायंस में ना पैसा खूब है जलाने को, एंड इसलिए वो कुछ साल लॉस में रह के भी बिजनेस कर सकते हैं ताकि हर यूजर तक पहुंचे। एंड दूसरा ये कि इंडिया में मोबाइल यूजर्स बहुत हैं जिन पे फाइव जी भी आ जाएगा, एंड सभी लोग गेम्स खेलना पसंद करते हैं, भले ही वो अब तक सिर्फ पबजी या फिर फ्री फायर जैसे गेम्स ही खेलते आए हैं। बट उसका एक रीजन ये भी था कि यार उन पे अच्छा हार्डवेयर नहीं था गेम्स खेलने का। बट अब क्या होगा कि सपोज अगर कोई बंदा टेक्नो गेमर्स को सी ओ डी मॉडर्न वॉरफेयर खेलता हुआ देख रहा है तो वो भी अपना मोबाइल निकाल लेगा एंड उस पर खेलना स्टार्ट कर देगा। मतलब अब मोबाइल गेमर्स पे भी बेटर गेम्स का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि हम पीसी गेमर्स हमेशा से चाहते भी थे। सभी पीसी एंड कंसोल गेमर्स यही कहते थे कि भाई जो गेम्स तुम खेलते हो वो रियल गेम्स नहीं है, कभी पीसी वाले ट्रिपल ए गेम्स भी ट्राई करो जिनमें स्टोरी होती है, कैंपेन होता है, सिनेमैटिक्स होते हैं। अब वो फाइनली होगा एंड उससे हमारी गेमिंग कम्युनिटी बहुत स्ट्रांग बनेगी। एटलीस्ट कुछ साल बाद जब मैं अपने दोस्तों से बात करूंगा ना तो मेरे को वही रिपीटेटिव गेम्स की बात नहीं करनी पड़ेगी, बल्कि हम हर तरह के गेम पे डिस्कस कर पाएंगे। एंड देखना कि एनवीडिया जीफोर्स now के बाद प्लेस्टेशन और एक्सबॉक्स भी बहुत जल्दी करेंगे इंडिया में आने की, और ट्राई करेंगे कि इंडिया की मार्केट को कैप्चर करने का कोई तरीका ढूंढ सके। वैसे भी यार इसमें ना एंड यूजर्स का ही फायदा है, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन बढ़ जाएंगे। अभी करंट स्टेटस की बात करूँ तो थोड़ा सा लैग देखने को मिल रहा है jio cloud gaming में, but I am होपफुल कि वो ठीक हो जाएगा आने वाले टाइम में। तो cloud gaming को जो फ्यूचर की टेक्नोलॉजी कहा जाता था वो अब रियलिटी बन सकती है। बाकी अगर आपको और भी फ्यूचर की टेक्नोलॉजीज के बारे में जानना है तो फिर लेफ्ट वीडियो देखो, एंड अगर आपको जीटीए के डार्क सीक्रेट्स जानना है तो राइट वीडियो देखो। ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, साथ ही चैनल सब्सक्राइब कर दो। मिलूंगा मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।